मुखे मंतरी साय लगातार विभागों की समीखशा कर रहे हैं विभागों की समीखशा का आज है आगरी दिन PHE, ग्रह और जेल विभाग की आज समीखशा होनी है जल जीवन मिशन में तेजी लाने पर जोर कानून विवस्था पर भी चर्चा डेपीटी सीमरुन साओ बैठक में मौझूद है मुख्य सचिप समीत तमाम विभागों के आला अधिकारी भी इस बैठक का हिस्सा है CM साय लगातार विभागों की समिक्षा करना है आज इसका आखरी दिन है PHE ग्रह जेल बेहत महत्वपूर्ण ग्रह बेभाग जो प्रधान मंत्री माननी नरेंद्र मोधी जी का सपना है हर घर नर से जल और प्रदेश में PHE जल की अपूर्ती को तेज गती से आगे बढ़ाने का काम करेंगे एक अती महत्वा कांची योजना प्रदान मंत्री माननी नरेंद्र मोधी जी ने बनाई जल जीवन मिशन के रूप में उस काम को और तेज गती से आगे बढ़ाने का उसका करेंवन करने की दिसा में आज सार्थक बाच्चीत और निर्देश माननी मुख्य मंत्री जी से मिलेगा और सहयोगी आकाश हमारे साथ जुड़े हुएं सीधा आकाश के पास आपको लिए चलेंगे क्या कुछ समिक्षा बैठक का अपडेट है वो आकाश से ले लेते हैं आकाश आज पी एची ग्रह और जेल इसमें से ग्रह विभाग बेहत महत्वपूर्ण आकाश जानकारी ले रहे हैं इससे पहले जो विभागी मंत्री जो कल आला दिकारियों की बैठक लिए उसमें सारा प्रेजेंटेशन तयार किया गया था इसके बाद एकिक करके मुख्य मंत्री को दिखाया जा रहा था कि किस तरीके से योजनाय चल रही है फोकस था जल जीवन मिसन पर जोर अभी दिया जा रहा है जिस तरीके से अरुन साव ने खुद ही कहा है क्योंकि लंबे समय से वो योजना पिछडी हुई है और लक्च है कि तमाम लोगों को जल से जल घर घर तक नल पहुँचाना है उसको लेकर काम किया जा रहा है इसके साथ ही जो है ग्री जेल विभाग को लेकर भी समिक्षा बैठा कोनी है इसमें डिप्टी सीम विज़ शर्मा शामिल होंगे सीधे फोकस है कानून व्यवस्था को लेकर आप दे आप देखी रहे हैं किस तरीके से भाजपा सरकार आने के बाद लगातार जो नक्सली के रोक के लिए मुवमेंट चलाए जा रहे हैं लगातार जो मुड़ बेड़ हो रहा है नक्सली मारे जा रहा है स्रेंडर किया जा रहा है नक्सली ओदारा तो एक तरीके से नक्सल मुक्त छतिसगर बनाने की जो कवायद है वो सरकार तेज कर दिये इसके साथ ही जो तेत्रों में जो है कानून विवस्था बहतर बनाने को लेकर भी चर्चा है तो तमाम तरीके से बाते जो है मुख्यमंत्री विश्युदे विशाय के सामने जो विश्य है वो रखे जा रहे हैं जी बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस तमाम जानकारी के लिए सहोगी आकाश विश्थार से जानकारी दे रहे थे इधर 36 गड़ में साल के आखिर में नगरीय निकाय चुनाओं होने हैं विधानसभा और लोकसभा चुनाओं में करारी हार के बाद कॉंग्रिस के सा नगरीय निकाय के चुनाओं में भी बड़ी जीत दर्ज करेगी कांग्रिस का कहना है कि शनाओं के मजबूति से चुनाओं लड़ेगी प्रणाली कुछ भी हो पार्टी तो चुनाव लड़ती है और बहतर प्रदर्शन करेगी अभी जिस प्रकार से विधान सभा का चुनाव का परिणाम आया लोग सभा का चुनाव परिणाम आया निश्चित रुप से आने वाले समय में जो नगरी निकाय के चुनाव है भारती जनता पार्टी पूरी महनत से लड़ेगी जनता का असिरवात प्राप करेगी और भारती बलवदा बाजार की घटना सरकार और इंटेलिजेंस का फेलूर है। यह आरूप लगाया है चाथीजगर कॉंग्रस के अध्यक्ष दीपक बैज ने। उन्होंने पूछा है कि सरकार ने जैत्खम को तोड़ने वाली घटना को गंबीरता से क्यों नहीं लिया। सरकार ने इसकी सीवी आई जांच क्यों नहीं करवाई। बलवदा बाजार की घटना एक बड़ा फेलूर है। जैत्खम की घटना को गंबीरता से क्यों नहीं लिया गया। यह पूरा घटना करम जो शुरू हुआ वो जैत्खम तूपने को लेकर ही हुआ। उसके बाद आंदुलन वाले दिन तक तक तकरीबन 20 दिन का फासला था। पूरा प्रदेश को संभाल नहीं पा रही है। कानून व्यूसता नियंतरड में नहीं है। कि सरकार अगर सीबियाई की जाच मांग कर रहे हैं अगर समाज़वाले तो सरकार सीबियाई जाच क्यों नहीं कराए। क्या इससे पहले जब से भारती जल्दा पार्टी की सरकारा ये दो तीन ही सुपे सीबी आइ जाच की उन्होंने बुज़डाय की सीबी जाच करा इस गटना पिर क्यों नहीं जगदलपुर में हुआ है न्यूजेटीन की खबर का बड़ा असर न्यूजेटीन ने बारिश से पहले रेट माफिया के एक्टिव होनी की खबर दिखाई थी बारिश से पहले रेट माफिया ने बड़ी मात्रा में रेट का अवैद स्टॉग जमा कर लिया है खबर दिखाई जाने के बाद खनन विभाग नीन से जागा विभाग ने रेत ख़दान से एक चेन मशीन ट्रेक्टर टॉली इन्हजब्ट कर लिया इतने बड़े पैमाने पर अवैद रेत का स्टॉक देकर अफसर भी हैरान हो गए थे चार के खलाब केस दर्ज किया गया है रेत के अवैद भंडारन की पटवारी से जांच करवाई जाएगी बस्तर कलेक्टर ने दूशे उपर सक्त कारवाई के आदेश दिये है इधर दुर्ग में